हेलो गाइस, जय हिंद गाइस। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज हम अपना ज्योग्राफी का practice session number fifth start करने जा रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इस लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगा कि जियोग्राफी थ्योरीज का पार्ट नंबर सेवन आप देख के आइए, फिर ये ये क्वेश्चन आपके लिए कारगर इंटरेस्टिंग साबित होंगे, नहीं तो आपको ये फिर बहुत ही हार्ड काम होने वाला है। तो चलिए स्टूडेंट्स हम स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, in which place our earth comes. हमारी पृथ्वी किस स्थान पर आती है? किस स्थान पर आती है मीन्स कि टोटल आठ ग्रह हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल स्टूडेंट्स एट प्लैनेट्स है। और ये पूछ रहा है कि हमारी पृथ्वी कौन से नंबर पर आती है। तो स्टूडेंट्स पहले मैं बताता हूँ, पहले मरकरी, फिर वीनस, फिर अर्थ, फिर Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. ये स्टूडेंट्स मैंने आपसे साइज के बारे में, साइज साइज के अकॉर्डिंग पूछा है। मैंने ये नहीं पूछा कि सीक्वेंस वाइज पहले मरकरी, वीनस, मार्स। मैंने साइज के अकॉर्डिंग पूछा है कि हमारी जो अर्थ है वो कितने नंबर पे आती है अकॉर्डिंग टू साइज। ये पॉइंट बात याद रखना, अकॉर्डिंग टू साइज कहा है मैंने, किसके बारे में? अकॉर्डिंग टू साइज के बारे में कहा है। अकॉर्डिंग टू साइज में सबसे पहले आ गया जुपिटर, जुपिटर के बाद आ गया सैटर्न, सैटर्न के बाद आ गया यूरेनस, यूरेनस के बाद आ गया नेपट्यून, नेपट्यून के बाद आ गया अर्थ, अर्थ के बाद आ गया वीनस, फिर मार्स, फिर मरकरी। तो देखिए स्टूडेंट्स कितने नंबर पे आई है, first, second, third, fourth, fifth. हमारी जो अर्थ है, हमारी जो अर्थ है वो फिफ्थ नंबर पे आई है, तो हमारा ए ऑप्शन है वो सही है। तो फर्स्ट नंबर पे स्टूडेंट्स अकॉर्डिंग टू साइज, बार बार सुन बोल रहा हूँ, अकॉर्डिंग टू साइज। फर्स्ट नंबर पे अकॉर्डिंग टू साइज में कौन है? जुपिटर, जिसको बृहस्पति भी कहते हैं। फोर्थ नंबर पे अकॉर्डिंग टू साइज कौन है? नेपट्यून, जिसको वरुण भी कहते हैं। एट्थ नंबर पर अकॉर्डिंग टू साइज कौन है? मरकरी, जिसे बुध भी कहते हैं, जिसे बुध भी कहते हैं। तो चलिए हमारे क्वेश्चन नेक्स्ट पर चलते हैं कि how many satellite of Neptune. Neptune के पास कितनी सैटेलाइट्स हैं? नेपट्यून के पास कितनी सैटेलाइट है? फर्स्ट ऑप्शन है 82, सेकंड ऑप्शन 27, थर्ड ऑप्शन है जीरो और फोर्थ ऑप्शन है 14। तो स्टूडेंट्स जो 82 सैटेलाइट्स हैं, 82 सैटेलाइट्स सैटर्न के पास होती हैं, 82 सैटेलाइट्स सैटर्न के पास होती हैं। और सेकंड ऑप्शन है 27, 27 सैटेलाइट्स यूरेनस के पास होती है। और जीरो ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन है, third option zero satellite, zero satellite होती है मरकरी और वीनस के पास। और फोर्टीन, फोर्टीन सैटेलाइट्स होती हैं, वेट कीजिए, I am sorry sorry sorry, और फोर्टीन, फोर्टीन सैटेलाइट होती हैं नेपच्यून के पास, जिसे हम वरुण भी कहते हैं। तो स्टूडेंट्स इससे हमारा क्या, अ, का आंसर आ गया, how many satellites of Neptune. Neptune के पास कितनी सैटेलाइट्स हैं? नेपट्यून के पास फोर्टीन सैटेलाइट्स हैं। एटी टू सैटेलाइट्स किसके पास होती हैं? एटी टू सैटेलाइट्स शनि ग्रह के पास होती हैं। ट्वेंटी सेवन सैटेलाइट्स अरुण पर होती हैं। जीरो बुध और शुक्र की होती हैं और चौदह होती हैं वरुण का। अब रह गए पृथ्वी, रह गया मंगल, रह गया और बृहस्पति। पृथ्वी की एक सैटेलाइट होती है, मंगल पे दो सैटेलाइट्स होती हैं और बृहस्पति पे सेवेंटी नाइन सैटेलाइट्स होती हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स हमारा थर्ड क्वेश्चन है, how many satellites on earth. मैंने आपकी सेकंड क्वेश्चन में आपको सब बता दिया। सैटेलाइट्स ऑन अर्थ, अर्थ के ऊपर कितनी सैटेलाइट्स होती है? एक, और उस सैटेलाइट का नाम क्या है? मून। पाँच सैटेलाइट किसी की नहीं होती, दस सैटेलाइट किसी की नहीं होती, जीरो सैटेलाइट मैंने बताया, मर जीरो सैटेलाइट्स मैंने आपको अभी बताया था, जीरो सैटेलाइट्स अभी मैंने आपको अभी बताया था। जीरो सैटेलाइट्स होती है किसकी होती है स्टूडेंट्स? जीरो सैटेलाइट्स होती है मरकरी, मरकरी और वीनस की। जीरो सैटेलाइट्स मरकरी और वीनस की होती है। वो मैं सॉरी करना चाहूँगा, वीडियो बार बार होम बटन पे जा रहा है, उसके लिए सॉरी। तो चलिए थर्ड क्वेश्चन भी हो गया हमारा। आज का फोर्थ क्वेश्चन है, यूरेनस, नेपट्यून और Pluto discovered by. Student Uranus planet है, नेपट्यून प्लेनेट है, पर प्लूटो प्लेनेट नहीं है, प्लूटो प्लेनेट नहीं। तो मुझे कमेंट में आंसर दीजिएगा, कमेंट में आंसर दीजिएगा कि प्लूटो क्या है, कमेंट में आंसर दीजिएगा कि प्लूटो क्या है। तो मैं बताता हूँ इनका डिस्कवर्ड, इनकी खोज किसने की थी। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये लास्ट में आते हैं और लास्ट तीन ये इंपॉर्टेंट है, हर जगह में क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसा कि आपके सौरभ सर ने भी पार्ट सेवन वाली वीडियो में कहा होगा कि hundred percent question solar system के यहाँ से ही आते हैं। आप उस वीडियो को पहले ज़रूर देखिए, फिर उसके बाद प्रैक्टिस सेट लगाइए। अगर सीधा प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं तो फिर कोई, फिर मैं क्या कर सकता हूँ, फिर ये आपकी मर्जी। फिर मैं बताता हूँ कि यूरेनस, यूरेनस की खोज किसने की थी। यूरेनस, ये मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया था आपको। यूरेनस की खोज William E R S, William Herschel uncle ने की थी। कब की थी? सेवनटीन एटी वन में की थी। सेवनटीन एटी वन में की थी। किसने की थी? विलियम हर्शल अंकल ने किसकी खोज की थी? यूरेनस की। अब आ गए नेपट्यून। नेपट्यून की खोज किसने की थी? नेपट्यून की खोज जॉन द डॉन, मतलब कि जॉन, इनका नाम क्या था? जॉन गैलल। इन, इनका, इन्होंने जॉन गैलल ने खोज की थी एटीन फोर्टी सिक्स में। जॉन गैलल ने खोज की थी यूरेनस की एटीन फोर्टी सिक्स में। और प्लूटो, प्लूटो प्लेनेट नहीं है, ये क्या है आप कमेंट में बताइए। इनकी खोज किसने की थी? ए, इसकी खोज किसने की थी? प्लूटो प्लेनेट, प्लेनेट नहीं, सॉरी, प्लूटो की खोज किसने की थी? प्लूटो की खोज की थी, खोज की थी क्लाइड टॉम्बल्ग। क्लाइड टॉम्बल्ग कब की थी? नाइनटीन थर्टी, नाइनटीन थर्टी में प्लूटो की प्लेनेट खोज थी। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है लार्जेस्ट सैटेलाइट, सबसे बड़ा सैटेलाइट कौन सा है? हमारा फर्स्ट ऑप्शन है ट्राइटन, सेकंड ऑप्शन है टाइटन, थर्ड ऑप्शन है टाइटेनियम, थर्ड फोर्थ ऑप्शन है गैनीमेड। स्टूडेंट्स आपकी, आपका, आपका प्रॉब्लम थी कि सर मैं हिंदी में, आप हिंदी में नहीं बताते। स्टूडेंट्स हिंदी में लिखा हूँ, ट्राइटन को हिंदी में ट्राइटन ही कहते हैं, टाइटन को हिंदी में टाइटन ही कहते हैं, इसलिए मैं हिंदी में नहीं लिखता था। जिस वर्ड का हिंदी में नेम चेंज होगा वो मैं हिंदी में ज़रूर टाइप करूँगा और उसको, उसके बारे में आपको बताऊँगा भी कि इसका इंग्लिश नेम क्या है और हिंदी नेम क्या है। तो चलिए हम अपने क्वेश्चन की तरफ देखते हैं कि हमारा फर्स्ट ऑप्शन है ट्राइटन, सेकंड ऑप्शन है टाइटन, थर्ड ऑप्शन है टाइटेनिया और फोर्थ ऑप्शन है गैनीमाइड। जो लार्जेस्ट सैटेलाइट स्टूडेंट्स, ये चारों के चारों जो हैं, ये चारों के चारों सैटेलाइट्स हैं, ये फोर चारों के चारों ऑप्शंस हैं जो ये सैटेलाइट्स हैं। अब मैं बताता हूँ कि ये सैटेलाइट कौन, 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 ये कौन से सैटेलाइट, कौन सा सैटेलाइट कौन से ग्रह का है। फर्स्ट ऑप्शन है ट्राइटन। ये जो ट्राइटन सैटेलाइट है ये नेपट्यून ग्रह का है, नेपट्यून प्लेनेट का है, जिसको हम वरुण भी कहते हैं। वरुण प्लेनेट का टाइटन है। और Triton, Triton first option Triton, Triton है जो वो नेपट्यून का है सैटेलाइट से। अगला आ गया टाइटन, जो ये टाइटन है ये सैटर्न का है, शनि का है। और जो टाइटेनिया है ये यूरेनस का है, जिसे अरुण कहते हैं। और लास्ट रह गया गैनीमेड। ये जो गैनीमेड है, ये जो गैनीमेड है ये जुपिटर का है। मैंने आपको चारों के चारों ऑप्शन बता दिए कि ये सैटेलाइट किसका है, कौन से किसका है, कौन से प्लेनेट का है। अब आपका क्वेश्चन है कि लार्जेस्ट सैटेलाइट, सबसे लार्जेस्ट सैटेलाइट है गैनीमेड। स्टूडेंट्स इसको याद रखिएगा, लार्जेस्ट सैटेलाइट गैनीमेड है, जुपिटर प्लेनेट का है। जो लार्जेस्ट सैटेलाइट गैनीमेड है जुपिटर प्लेनेट का है। जुपिटर प्लेनेट का सबसे लार्ज, जुपिटर प्लेनेट का सैटेलाइट है गैनीमेड और ये सबसे लार्जेस्ट भी है गैनीमेड। चलिए स्टूडेंट्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है nearest planet to earth. Earth के पास सबसे पास निकटतम ग्रह कौन सा है? फर्स्ट ऑप्शन है मार्स, सेकंड ऑप्शन है वीनस, थर्ड ऑप्शन है जुपिटर और फोर्थ ऑप्शन है यूरेनस। अर्थ के सबसे निकटतम वीनस है, अर्थ के सबसे निकटतम। तो फिर आपका क्वेश्चन होगा कि सर ये हमारे नासा वाले, इस इसरो वाले हमारे साइंटिस्ट वो तो मार्स पर पहले गए, जबकि वीनस पास में है, तो पहले उनको वीनस पे जाना चाहिए, तो मार्स तो दूर है, फिर वीनस पे क्यों नहीं गए? वीनस पे क्यों नहीं गए? क्योंकि वीनस तो पास में है। तो स्टूडेंट्स इसका भी कारण है, उसका कारण मैं आपको अगले लेक्चर में बताऊंगा। मैं चाहता हूं कि पहले आप उसका कारण मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि वीनस पास में है पर वो मार्स पर क्यों गए। वीनस पे जाने की स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं, नासा वाले वीनस पर जाने की तैयारी कर रहे हैं, अभी पता नहीं कौन से सन में जाएंगे, पर तैयारी हो रही है वीनस प्लैनेट पर जाने के लिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है nearest dwarf planet to earth. बौना ग्रह अर्थ के, बौना ग्रह तो स्टूडेंट अर्थ के पास कौन सा है? बौना ग्रह तो आपको पता है सीरस होता है, साइरस स्टूडेंट्स होता है, ब्राइटेस्ट स्टार होता है, इसको ब्राइटेस्ट स्टार होता है, इसको डॉग स्टार के नाम से भी जानते हैं और ये 8.6 लाइट ईयर दूर होता है हमारी अर्थ से। गैनीमेड स्टूडेंट्स मैंने आपको अभी बताया कि ये जुपिटर की एक सैटेल, जुपिटर का एक सैटेलाइट होता है, लार्जेस्ट सैटेलाइट होता है। हमारा फोर्थ ऑप्शन कहाँ गया? हमारा फोर्थ ऑप्शन डाइमोस है। डाइमोस स्टूडेंट्स स्मॉलेस्ट सैटेलाइट है।
स्मॉलेस्ट सैटेलाइट है, स्मॉलेस्ट सैटेलाइट है डायमोस। ये डायमोस कौन से प्लेनेट का स्मॉलेस्ट सैटेलाइट है? डायमोस कौन से प्लेनेट का सैटेलाइट है? ये, ये है मार्स का, मार्स का सैटेलाइट है, मंगल ग्रह का। मंगल ग्रह के दो सैटेलाइट्स हैं, एक है फोबोस और एक है डाइमोस। उसमें से जो डाइमोस है वो सबसे स्मॉलेस्ट है। जुपिटर का एक सैटेलाइट है गैनीमेड, और ये जुपिटर का, जुपिटर का ही नहीं पूरे सोलर सिस्टम का सबसे लार्जेस्ट है। और ये डाइमोस मार्स का ही स्मॉलेस्ट नहीं है, पूरे सोलर सिस्टम का सबसे स्मॉलेस्ट सैटेलाइट है। तो हमारा क्वेश्चन था nearest dwarf planet to earth, सबसे ड्वार्फ प्लेनेट वो ना ग्रह हमारा सीरस है, तो ये nearest dwarf planet to earth है। अगर मैं बोल दूंगा ये सबसे स्मॉलेस्ट ड्वार्फ प्लेनेट है सीरस और सबसे लार्जेस्ट एस्ट्रॉयड भी है। ये ऐसे ऐसे क्वेश्चन जैसे एक, एक जैसे कोई टॉपिक है उसके दो दो हो, जैसे सीरस है ये लार्जेस्ट एस्ट्रॉयड भी है और स्मॉलेस्ट ड्वार्फ प्लेनेट है, अर्थ के सबसे पास स्मॉल नियरेस्ट ड्वार्फ प्लेनेट है, अर्थ के सबसे पास स्मॉलेस्ट नियरेस्ट ड्वार्फ प्लेनेट है। ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपको दिमाग में फिट होने चाहिए, आपके दिमाग में फिट होने चाहिए ऐसे ऐसे क्वेश्चंस। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है eighth question, planets are recognised by, first option है international astronomical union, second option है इसरो, थर्ड ऑप्शन है नासा, फोर्थ ऑप्शन है नन ऑफ these. इसका आंसर है ऑप्शन ए, इसका आंसर ऑप्शन ए है इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन। यही सब बताता है कि ये इस प्लेनेट है, ये प्लेनेट को बौने ग्रह में उठा के फेंक दो, ये प्लेनेट है इसको सोलर सिस्टम के आठों ग्रह में मैच कर लो, ये कर लो, ऐसे कर लो, फलाना कर लो, ढींगरा कर लो। ये इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन यही बताते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है in which year Pluto called dwarf planet. Pluto planet, Pluto मैं अब आपको बताता हूँ प्लूटो की खोज किसने की थी। मैंने ऊपर बताया था क्लाइड टोम्बल अंकल ने की थी। कब की थी? 1930। स्टूडेंट्स 1930 में क्लाइड टोम्बल अंकल ने प्लूटो की खोज की थी। उस समय ये प्लेनेट था, लेकिन बट आफ्टर अगस्त 2006, अगस्त 2006 के बाद इस प्लूटो को ड्वार्फ प्लेनेट की लिस्ट में डाल दिया गया। आप बोलेंगे कि सर क्यों डाल दिया गया, वो स्टूडेंट्स मैं आपको अगले लेक्चर में बताऊंगा, आपके रिस्पॉन्स से देख के। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा आएगा तो मैं बताऊंगा, अगर नहीं आ गया, नहीं रिस्पॉन्स आया अच्छा, फिर भी मैं बताऊंगा। मैं अपना काम करूंगा, मैं अपना काम करूंगा। मेरा काम है आपको अच्छी तरह से नॉलेज देना, अच्छी तरह से पढ़ाना, वो मैं करूंगा ही करूंगा। और आपका काम है फीडबैक दीजिए, फीडबैक भी रहने दीजिए, रिस्पॉन्स कर दीजिए कि सर इस ऐसे कीजिए, ऐसे करिए। आपका रिस्पॉन्स आया था कि सर जो आपके क्वेश्चन है उसको वन वर्ड में मत कराइए, ऑब्जेक्टिव टाइप में कराइए। देखो बच्चा, मैं कई क्वेश्चंस होते हैं जो ऑब्जेक्टिव टाइप में नहीं लिखे जा सकते, जो ऑब्जेक्टिव टाइप में होंगे उसे मैं ऑब्जेक्टिव टाइप में ही लिखूंगा, और जो वन वर्ड होंगे वो वन वर्ड में ही लिखूंगा। अब मैं वन वर्ड को कैसे ऑब्जेक्टिव टाइप में कैसे कर दूं, जो जीके है बच्चा, जीके पोर्शन को ऐसे ही याद करना पड़ता है वन वर्ड में ही। ये आप प्रैक्टिस रोज़ पढ़ेंगे, रोज़ पढ़ेंगे। जैसे मैं, मेरे टिप्स में रहे हैं ये सब planet, nearest planet, dwarf planet, largest planets, earth third smallest planet, largest planet, ये सब आपके टिप पर होंगे। ये सही वन वर्ड से ही, मैंने भी वन वर्ड से ही याद की है। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा आएगा तो मैं आपको बताऊंगा कि इस प्लूटो को ड्वार्फ प्लैनेट की लिस्ट में क्यों शामिल कर लिए, मार्स को, बृहस्पति को, शनि को, अरुण को, वरुण को, इन सबको ड्वार्फ प्लैनेट की लिस्ट में क्यों शामिल नहीं किए। तो चलिए स्टूडेंट्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the satellite of earth. ये सैटेलाइट का तो मैंने सेकंड क्वेश्चन में ही क्लियर कर दिया था, कितने कितने किसके पास कितने सैटेलाइट हैं। अर्थ के पास एक सैटेलाइट है और क्या नाम है उसका, चंदा मामा, मून। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the satellite of Mars. Mars के पास, ये भी मार्स के पास कितने सैटेलाइट है, दो। कौन कौन सी है, पहली है फोबोस, इसको स्टूडेंट्स हिंदी में भी फोबोस ही कहते हैं, बस ही उसको स्पेल, उसके स्पेल हिंदी में लिख देंगे। सेकंड है डायमोस, और ये मैंने बताया था कि डायमोस मार्स की सबसे जो, मा-, पूरे सोलर सिस्टम की सब, डायमोस पूरे सोलर सिस्टम की सबसे छोटी सैटेलाइट, स्मॉलेस्ट सैटेलाइट है। अगला गया name the satellite of Jupiter. Jupiter की सैटेलाइट कौन सी है, जुपिटर के पास एक सैटेलाइट है, कौन सी है, गैनीमेड, और ये सोलर सिस्टम की लार्जेस्ट सैटेलाइट है, ये भी मैंने आपको बता दिया है। तो चलिए स्टूडेंट्स, एक फैक्ट की बात है, जो सरफेस, जो सरफेस, जो surface temperature of Pluto, Pluto मैंने बताया था कि 1930 में क्लाइड टॉम्बर्ग अंकल ने प्लूटो की खोज की थी, लेकिन अगस्त 2006 के बाद प्लूटो को ड्वार्फ प्लैनेट की लिस्ट में शामिल कर लिया गया। लेकिन प्लूटो को 2006 के बाद ड्वार्फ प्लैनेट में शामिल कर लिया गया। उस प्लूटो का surface temperature minus two thirty two degree Celsius है। उस प्लूटो का temperature minus two thirty two degree Celsius, और वो प्लूटो सन से इतनी दूर है कि ये जैसे मान लीजिए, वेट कीजिए, मान लीजिए कि ये सन है, ये प्लूटो है, ये प्लूटो सन से इतनी दूर है कि इसको एक चक्कर लगाने में प्लूटो को सन का 248 ईयर्स लग जाते हैं, 248 ईयर्स लग जाते हैं। स्टूडेंट्स मुझे आप ये बताइए कि मान लीजिए ये सन है, ये प्लूटो है, मैंने इस प्लूटो को इस शेप में क्यों लगाया है? चक्कर तो स्टूडेंट्स सर्कल में लगाते हैं ऐसे, तो मैंने इस प्लूटो का इस शेप में क्यों लिखा, इलेप्टिकल शेप में क्यों लिखा? मैंने सर्कल में, सर्कल में क्यों नहीं कर सकता था कि जैसे ये सन है, ये प्लूटो है, ऐसे सर्कल में क्यों नहीं बना सकता, क्यों नहीं बनाया मैंने, ये मैंने एलिप्टिकल पाथ में ही क्यों लिखा, इसका मुझे आंसर दीजिए। तो स्टूडेंट्स मैंने देखा कि मैंने एक लेक्चर में हिस्ट्री का थोड़ा आपको बताया था, उसका मुझे रिस्पॉन्स नहीं आया। जब तक आपका रिस्पॉन्स नहीं आएगा तब तक मैं कुछ नहीं ऐसा बताऊंगा। अगर आपका रिस्पॉन्स आएगा फिर ही मैं बताऊंगा, नहीं तो एक हिसाब से मैं समझूंगा कि फिर आप मेरे साथ टाइम पास कर रहे हैं, आप अपनी प्रिपरेशन को लेकर सीरियस नहीं हैं। मैं वो इसलिए बता रहा हूँ कि जब आप हिस्ट्री पढ़ेंगे या आपका कुछ छूट भी, छूट भी जाए कुछ छूट भी जाए तो आपको याद रहेगा कि इसने, इसको हमने स्टोरी के टाइम पढ़ा है। जैसे मैंने तराइन का first first war, first battle of Tarain को बताया था eleven ninety three, ninety three में किसके किसके बीच में, मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान प्लस जयचंद के बीच में। मैंने इसको एक स्टोरी के रूप में बताया था, आपको याद होगा। तो ऐसे ही अगर आपका रिस्पॉन्स आएगा उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मेरी वीडियोज़ होंगी। आपका रिस्पॉन्स आएगा, your response is directly proportional to my video. जैसा आपका रिस्पॉन्स आएगा वैसे मेरी वीडियो आएंगी, जैसा आपका रिस्पॉन्स नहीं आएगा मेरी वीडियो धीरे धीरे कम होती चली जाएंगी। अभी आपके ऊपर है, आपको सिर्फ पढ़ना है या अपने घर वालों को या रिश्तेदारों को, अपने दोस्त को दिखाने के लिए ही पढ़ना है या टाइम पास करना है, अब ये आपके ऊपर है। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत। पढ़ाई करते रहें, ऑल the very best.